नमस्कार, स्वागत है आपका VK news में। मुंह से ठाए ठाए करके अपराधियों को मार भगाने वाली UPPolice यूं ही बदनाम नहीं है, बल्कि अपने कारनामों के कारण भी वो सुर्खियों में रहती है। हाल ही में UPPolice का सामना एलियन से हो गया था। बाद में पता चला कि वो गुब्बारा है और अब UPPolice ने ऐसा कांड कर दिया जिसे सुनकर आप भी चौंक जाएंगे। मतलब इतनी एडवांस टेक्नोलॉजी कि होश उड़ जाए। साइंस फिक्शन मूवी में भी आपको ऐसी कहानियां देखने को नहीं मिलेंगी। अब खुद ही सोचिए कि क्या 2 दिन की बच्ची चल सकती है? जी हाँ, मात्र 2 दिन की बच्ची, जिसकी आंखें भी अभी सही से नहीं खुली होती, जिसने दुनिया में अभी पहला कदम भी नहीं रखा, जिसका विकास अभी भी शुरू ही हुआ था, वो बच्ची UPPolice के हिसाब से कहीं चली गई। आप सोच रहे होंगे कि मैं आज ऐसी बहकी बहकी बातें क्यों कर रहा हूं, लेकिन ये बिल्कुल सच है। दरअसल ये अजीबोगरीब घटना हुई है आगरा में, जहां 2 दिन की बच्ची चलकर कहीं चली गई, वो भी अपने मन से। अब सवाल ये कि जब 2 दिन की बच्ची ना बोल सकती है ना चल सकती है, तो फिर वो बिना बताए कैसे चली गई? UPPolice ने फिजिक्स के नियमों को भी ताक पर रख दिया। अमूमन एक बच्चा 1 साल के बाद ही चलना सीखता है, पर यहाँ 2 दिन की बच्ची बिना बताए चली गई। इतनी एडवांस साइंस तो अभी फिल्मों की कहानियों में भी नहीं आई है। ये सब सुनकर तो आपका मत्था भी चकरा गया होगा, पर यह पूरी तरह से सत्य है। दरअसल न्यूज़ 18 की रिपोर्ट के मुताबिक 2010 से 31 जुलाई 2020 तक आगरा पुलिस का डाटा जो कहानी बताता है वो वाकई हैरतअंगेज है। डाटा के मुताबिक 41 नाबालिग लड़के लड़कियां ऐसे हैं जो 10 साल से मिले ही नहीं हैं, और वो 2 दिन की बच्ची भी 5 साल पहले खो गई थी। और सबसे बड़ी बात यह है कि 41 में से 37 केस ऐसे हैं जिनमें बच्चे घर से बिना बताए कहीं चले गए। सिर्फ 4 केस में ही अलग अलग कारण दर्ज है। ये डाटा पुलिस रिकॉर्ड का है। अब ऐसे में गौर करें तो 2 दिन की बच्ची के गायब होने के कारण भी यही है कि वो घर से बिना बताए चली गई और यही लिखकर केस दर्ज किया गया है। तो सवाल ये कि लापरवाही है या फिर गलती या फिर एक आदत जिसे वो सुधारना ही नहीं चाहते। कम से कम 2 दिन की बच्ची के गायब होने का कारण तो जायज लिखना चाहिए था। इस रिपोर्ट में एक और बड़ी खामी है जिस पर अब आला अधिकारियों को भी संज्ञान लेना चाहिए। सूत्रों के मुताबिक ये बच्ची घर से नहीं बल्कि अस्पताल से गायब हुई है। ये बच्ची जिला महिला अस्पताल से गायब हो गई थी। ये मामला MM गेट पुलिस स्टेशन पर दर्ज किया गया, जबकि पीड़ित परिवार पुलिस स्टेशन शाहगंज इलाके का रहने वाला है। तो ये भी सवाल उठता है कि जब बच्ची घर से गायब हुई तो ये मामला MM गेट पुलिस स्टेशन में क्यों दर्ज किया गया, जबकि MM गेट पुलिस स्टेशन और शाहगंज पुलिस स्टेशन की दूरी कई किलोमीटर की है। यानी कि एक बच्ची गायब हो गई, एक घर में किलकारी गूंजने ही वाली थी पर वो गायब हो गई और पुलिस वालों ने इन सब का मजाक बनाकर रख दिया है। कम से कम इन अधिकारियों को ये तो सोचना चाहिए था कि वो मात्र 2 दिन की बच्ची है, लेकिन ना, UPPolice का अपना अलग ही विज्ञान है। तभी तो 2 दिन की बच्ची ने बोलना शुरू कर दिया और चली गई। ऐसे पुलिसकर्मियों पर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तब तक बने रहिए VK news के साथ। नमस्कार।